आज मैं आप लोग के साथ सूजी की recipe शेयर कर रही हूँ। सूजी की आप इस तरीके से ब्रेकफास्ट बना सकते हैं जो कि बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही कम तेल में बनाकर आप इसे रेडी कर सकते हैं। आप चाहे तो आप इसे इसी तरीके से भी खा सकते हैं, बहुत ही हेल्दी बनती है फ्रेंड्स। अगर आप ऑयल ऑयली नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे नॉर्मली इसी तरीके से खा सकते हैं। तो बिना किसी देरी किए हुए है everyone, welcome back to my channel Kusum ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पर मैं एक कटोरी सूजी ली हूँ, मोटी या पतली आप कोई सी भी सूजी ले सकते हैं। मैं यहाँ मोटी वाली सूजी ली हूँ। इसे हमें मिक्सर में ग्राइंड करना है, लेकिन आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करिएगा, देखते रहिए मैं किस तरीके से बनाई हूँ और बहुत ही टेस्टी बनती है, बच्चों बड़ों सभी को पसंद आएगी। तो मैं यहाँ पर डाल दी हूँ सूजी को मिक्सर में, मिक्सर जार में। उसके बाद इस कटोरी से मैं एक कटोरी डाली हूँ दही। उसके बाद उसी कटोरी से मतलब थोड़ा सा मैं पानी डाली हूँ और स्वाद अनुसार नमक। इसे डालकर अच्छे से कर लेना है ग्राइंड। देखिए मैं यहाँ पर आप लोग को दिखा देती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो किस तरीके से होनी चाहिए। एकदम पतला बैटर इसका रेडी नहीं करना है। देखिए इस तरीके से चम्मच में इस तरीके से एकदम मोटा लेयर इस तरीके से कोट होना चाहिए। देख सकते हैं आप लोग, इतना पतला भी मैं नहीं की हूँ। चलिए एकदम परफेक्ट एकदम बनकर इसका बैटर जो है वो रेडी है हमारे नाश्ते के बैटर। इसमें थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ खाने वाला सोडा, सभी के घरों में अवेलेबल होता है फ्रेंड्स, आप डाल सकते हैं, इसकी बिल्कुल भी ना करिएगा। और जीरा यहाँ पर डालिएगा फ्लेवर के लिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इससे। तो चलिए हमें कर लेना है मिक्स। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं ली हूँ एक प्लेट। आप कोई सी भी प्लेट ले सकते हैं क्योंकि मैं इसे भापूंगी, तो आप इसे चाहे भापने वाला कंटेनर या चाहे इडली वाला जो बनाने वाला आता है ना मोल्ड, वो भी आप ले सकते हैं, उसमें भी परफेक्ट एकदम बनकर रेडी होगी। तो देखिए प्लेट में मैं इस तरीके से निकाल ली हूँ और मैं थोड़ा सा ना प्लेट में ऑयल को ग्रीस कर ली थी, लगा ली थी, उसके बाद बैटर को डाली थी। तो आप लोग इस बातों का ध्यान रखिएगा। फिर इसके बाद इसे हमें भापना है, तो इसमें कढ़ाई में मैं इस नीचे में कुछ एक प्लेट वगैरह लगा दी और उसके बाद ऊपर से इस तरीके से पानी डालकर प्लेट में जो बैटर डाले थे उसे इस तरीके से रख दीजिए और इसे ढककर कम से कम दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से कुक होने दीजिए। देखिए कितनी अच्छे से कुक हो चुकी है फ्रेंड्स। यहाँ पर आप टूथपिक से आप देख सकते हैं ये अच्छे से कुक हुई है नहीं, और टूथपिक में बिल्कुल भी लगा होना नहीं चाहिए। देखिए ठंडी हो गई है, तो इसके बाद मैं यहाँ पर इसे हटा रही हूँ और ये खुद ब खुद ही हट जाएगी फ्रेंड्स। बहुत ईजिली ये डिमोल्ड हो जाती है। देख सकते हैं आप लोग, एकदम प्लेट में भी उतना नहीं लगी है और देखिए कितनी अच्छे से ये एकदम बनी हुई है और फ्लफी भी बहुत हुई है, देख सकते हैं आप लोग।
इस तरीके से नाश्ता जब बनता है ना, और वो भी जीरो ऑयल में, तो बहुत ही खाने में टेस्टी तो लगेगा ही और साथ में हेल्दी भी है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। तो मैं इसे कर लेती हूँ कट, और आप चाहे तो कोई से भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। मैं इसे चार भागों में कट कर रही हूँ इस तरीके से। फ्रेंड्स, आप चाहे ना जीरो ऑयल में खाना चाहते हैं, मतलब आप बिल्कुल भी कम तेल में खाना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से भी खा सकते हैं। इस तरीके से भी बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आप थोड़ा सा फ्राई करके खाना चाहते हैं तो आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं। देख सकते हैं कितनी जालीदार हमारा जो ये नाश्ता बनकर रेडी हुआ है। तो मैं इसे करूँगी थोड़ा सा फ्राई। तो मैं थोड़ा सा इसमें पैन में तेल रख ली हूँ और उसके बाद मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए या हस्बैंड के लंच बॉक्स में दीजिए, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए फटाफट से एक तरफ से सेकने के बाद दूसरे तरफ भी इसे अच्छे से अलट पलट कर हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक बस सेक लेना है। इसे आप कम तेल में भी आ, मतलब इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक सकते हैं। तो बस हमारा ये हेल्थी सा नाश्ता बनकर रेडी है। तो चलिए इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी जो हमारी ये नाश्ता की रेसिपी बनकर रेडी हुई है। हेल्दी टेस्टी नाश्ता की ये रेसिपी हमारी बनकर जो है एकदम रेडी हो गई है। और देख सकते हैं देखने में जितनी सुंदर लग रही है, खाने में भी उतनी टेस्टी और बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंड्स। एकदम सॉफ्ट जालीदार सूजी का ये नाश्ता की रेसिपी आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए। साथ में मैं रखी हूँ धनिया पत्ते की चटनी। आप इसके जगह कोई भी चटनी रख सकते हैं, जो आपको चटनी पसंद है आप इस उसके साथ इसे खा सकते हैं। और एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छी बनती है फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी बनती है। दो तरीके से मैं बताई हूँ जो कि आपको बहुत पसंद आई होगी। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए। बच्चों के लंच बॉक्स में, हस्बैंड के लंच बॉक्स में आप लोग दे सकते हैं और सुबह के ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या शाम के इवनिंग के स्नैक के रूप में भी आप इसे खा सकते हैं। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.